हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ कुछ चटपटी, बिल्कुल तीखी मसालेदार पानी पूरी की रेसिपी। सो फ्रेंड्स, देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं आज की बिल्कुल मज़ेदार सी रेसिपी। सो फ्रेंड्स, पानी पूरी बनाने के लिए सबसे पहले मैं मसाला वाला आलू बनाने के लिए मैं आलू बॉईल होने के लिए डाल दूँगी। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आलू और भिगोए हुए चने लिए हैं। सो फ्रेंड्स, मैं इसे कुकर में डाल दूँगी। एंड फ्रेंड्स, मैं इसमें भिगोए हुए चने भी डाल दूँगी और फ्रेंड्स, मैं इसमें पानी डाल दूँगी। एंड फ्रेंड्स, मैं इसे गैस पे रख दूँगी अच्छे से बॉयल आने के लिए। सो फ्रेंड्स, उसके लिए मैं सबसे पहले गैस ऑन करूँगी। एंड फ्रेंड्स, मैं उस पर ये कुकर रख दूँगी। एंड फ्रेंड्स, मैं इसके लिड को अच्छे से लॉक कर दूँगी जिससे कि फ्रेंड्स ये जल्दी से बॉयल हो जाए। सो फ्रेंड्स, मैं इसे चार सीटी आने तक बॉईल करूँगी हाई फ्लेम पे। सो फ्रेंड्स, जब तक वो बॉईल हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे पानी बना लेती हूँ। तो सो फ्रेंड्स, उसके लिए मैंने धनिया के पत्ते लिए हैं एंड फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे पुदीने के पत्ते लिए हैं। सो फ्रेंड्स, मैं एक ग्राइंडर ले लूँगी और फ्रेंड्स, मैं इसमें ये कोरिएंडर लिप्स ट्रांसफ़र कर दूँगी और फ्रेंड्स, मैं ये मिंट लीव्स को भी ट्रांसफ़र कर दूँगी। सो फ्रेंड्स, ये जो लीव्स हैं मैंने इसे अच्छे से धो लिया था। नाउ फ्रेंड्स, अब मैं इसमें सौंफ डालूँगी एंड फ्रेंड्स, मैं इसमें नींबू का रस डालूँगी और फ्रेंड्स, मैं इसमें पानी डाल दूँगी और फ्रेंड्स, मैं इसके लिड को अच्छे से लॉक कर दूँगी और फ्रेंड्स, मैं इसे अच्छे से ग्राइंड कर दूँगी एंड फ्रेंड्स, मैं इसे बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। नाउ फ्रेंड्स, अब मैं एक बाउल लूँगी और उस पर मैं एक छन्नी रखूँगी एंड फ्रेंड्स, उसमें मैं ये सारा पेस्ट ट्रांसफ़र कर दूँगी और फ्रेंड्स, मैं स्पून की हेल्प से अच्छे से इसे स्ट्रेन करूँगी। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसके सारे पानी को स्ट्रेन कर लिया है। तो ये बचा हुआ जो है ये वेस्टेज है। सो फ्रेंड्स, मैं इसे हटा दूँगी। एंड नाउ फ्रेंड्स, अब मैं इसमें पानी डालूँगी। नाउ फ्रेंड्स, मैंने जो ग्राइंड किया था जिस ग्राइंडर में, उसमें फ्रेंड्स मैं पानी डाल दूँगी और फ्रेंड्स, जो भी एक्सेस हमारे पास उसमें लगे हुए हैं हमारा पेस्ट, वो फ्रेंड्स पानी से अच्छे से उसे वॉश करके मैं उसमें डाल लूँगी हमारे बाउल में। एंड नाउ फ्रेंड्स, अब मैं इसमें रेड चिली पाउडर डालूँगी। फ्रेंड्स, अब मैं इसमें चाट मसाला पाउडर डालूँगी। अब मैं इसमें सॉल्ट डालूँगी। अब मैं इसमें आमचूर पाउडर डालूँगी। एंड फ्रेंड्स, अब मैं इसमें जीरा पाउडर डालूँगी।
एंड फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। फ्रेंड्स मैं इसे रेफ्रिजरेटर में रख दूँगी मिक्स करके, ये हल्का सा चिल हो जाए तो फ्रेंड्स इसका जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बेहतरीन आता है। और फ्रेंड्स अब बारी है मसाला वाला आलू बनाने के। सो फ्रेंड्स ये जो आलू है ये अच्छे से बॉईल हो चुका था तो मैंने इसके छिलके को अच्छे से पील ऑफ कर दिया है। सो फ्रेंड्स अब मैं इसे मैश कर दूँगी मैसर की हेल्प से। एंड now friends अब मैं इसमें बॉइल्ड चना डाल दूँगी। इसमें मैं जलजीरा पाउडर डालूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसमें सॉल्ट डालूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसमें जीरा पाउडर डालूँगी। और फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसमें एक चीज़ भूल गई हूँ। सो फ्रेंड्स मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर डालूँगी। सो फ्रेंड्स आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर आप तीखा कम खाते हैं तो। सो फ्रेंड्स ये अच्छे से मिक्स हो चुका है तो अब मैं इसमें अनियन डाल दूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसमें फ्रेश कोरिएंडर लीव्स डाल दूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसे भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी। सो फ्रेंड्स ये हमारा मसाला वाला आलू भी तैयार हो चुका है। Now friends अब मैं हमारे पूड़ी को फ्राई कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स उसके लिए सबसे पहले मैं गैस ऑन करके एक कढ़ाई चढ़ा दूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से गर्म होने के बाद मैं इसमें ऑयल डाल दूँगी। सो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे रेडीमेड पूड़ी लिए हैं, आप चाहें तो घर में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब मैं इसमें ये पूड़ी डाल दूँगी। एंड फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल रहा है ये धीरे धीरे। सो फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से पलट दूँगी। एंड फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से पलट के फ्राई करूँगी। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वीडियो में दिखाए गए तरीके से कितना अच्छा लग रहा है, कितना अच्छे से ये फूला है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अब मैं इसे निकाल लूँगी। सो फ्रेंड्स इसकी जो एक्सेस ऑयल है मैं इसे अच्छे से ड्रेन कर लूँगी कढ़ाई में ही। एंड फ्रेंड्स मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी। फ्रेंड्स ये जो और कढ़ाई में बचे हुए मैं इसे भी निकाल लूँगी बाउल में। सो फ्रेंड्स ये हमारा पानी पूरी तैयार हो चुका है। सो फ्रेंड्स इंजॉय करें with family and friends and friends. अगर ये वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसे लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब। खाओ पियो खुश रहो। Thank you. Happy cooking.